गोरकपूर, चत्तीसकर में सहारनपूर वर शामली निवासी युवकों के साथ मॉब लिंचिंग की घटना को लेकर अलपसंग है कॉंग्रेस कमेटी गोरकपूर ने जिला अधिकारी के माध्यम से राश्ट्रपती को दिया ग्यापन जिला अधिकारी के माध्यम से राष्ट्रपती को दिये गए ग्यापन में मान की गई की घटना में शामिल सभी गुंडों को ततकाल गिरफतार किया जाए जनपद रायपूर के एसपी और डियम को ततकाल निलमवित किया जाए मरने वाले व्यक्तियों के परिवार को उचित मुआवजा वसरकारी नौकरी की व्यवस्था की जाए उप प्रकरण में चत्तीजगर पुलिस धारा 302 भारतिय दन सहिता के तहट हत्या का मामला दर्ज करें ग्यापन जिला चेयर्मिन अलपसंख्यक विभाग जनपद गोरकपूर हिपजुर्रमान अजमल के नेत्रित्व में जामी नली जावेद वसीम अथर जमाल बद्रे आलम जमाल अब्दुलहई फिरोस खान मुहम्मद अयान इश्टियाक एहमद आफ्ताप एहमद खान अधन सिद्धी की फयाज एहमद फाकरुद्दीन अंसारी शमी महमद इंतियाज अंसारी सहित अन्यकार्य करता मौजूर थे गोरकपूर से एन डेली की एक्सिक्लूसिव रिपोर्ट उनका हत्यारों सपोर्ड किया 302 के जहां उन्हें 304 का अंतर दर्ज किया मुकदमा दर्ज किया और कोई कारवई नहीं कि आज तक किसी गिरता ही नहीं हुई इसलिए हम लोग हमारे परदे सद्दे सानवाज अलम मुसाब के आवान पर आज हम लोग दिला धिकारी के माध्य से राश्पती महधिया को हम जापन तुकने आए हैं ताकि नयाए मिल सके और हत्यारों सजाए मिल सके और आइंदा ये घंदा फिर नहीं हो सके कि और हैं कि पहले तो मुखनमा दर्भी बरु कि दूसरा यह है कि उनको आर्शिक मदद की जाए कि जिनकी अत्याएं हुई है बच्चे गरीब हर के बच्चे थे काफी गरीबी में थे उनकी आर्शिक मदद हो और हो सके तो उनके परिवार के एक सदर्श को नोख्री दी जाए आगे के रणीती क्या होगी अजर नहीं मिलत सब्सक्राइज माने थिसेंग गरीष बूरकपुर्ट